मैं करवाता हूं बेटा बेसिक सैलरी 18,400 इंटू ट्वेल्व। मोबाइल में अपना कैलसी ऑन कर लेता हूं मैं। अठारह हजार चार सौ इंटू बारह, two lakh twenty thousand eight hundred. Dearness allowance eighty two hundred into twelve, ninety eight thousand four hundred. Commission forty lakh का one point four percent sixty thousand. Fix medical allowance seventy two hundred. Hill area compensatory allowance four fifty into twelve, fifty four hundred minus three hundred into twelve, thirty six hundred, अठारह सौ रुपये। Tribal area allowance three fifty into twelve, forty two hundred minus two hundred into twelve, चौबीस सौ रुपये, अठारह सौ रुपये। Children education allowance two fifty per month per child. Number of children नहीं दे रखे हैं तो एक ही बच्चा मान लेते हैं इसका, इंटू ट्वेल्व, तीन हजार रुपये माइनस हंड्रेड इंटू ट्वेल्व, बारह सौ रुपये, तो अठारह सौ रुपये पर मंथ पर चाइल्ड। वैसे तो क्वेश्चन में देने चाहिए थे कितने बच्चे हैं, मैं एक बच्चा मान के कर देता हूं। अगर आपने दो बच्चे मान के भी करे हैं तब भी आपका आंसर ठीक माना जाएगा। तो दो लाख बीस हजार रुपये, दो लाख बीस हजार आठ सौ plus ninety eight thousand four hundred plus sixty thousand plus seventy two hundred plus eighteen hundred plus eighteen hundred plus eighteen hundred. तो ये टोटल जो आंसर आ गया ये आ गया three lakh ninety one thousand eight hundred. ये आंसर तब निकल के आया है जब हम ये मान रहे हैं इसका एक बच्चा है। अगर दो बच्चे मान के किए हैं तो आंसर आएगा आपका two fifty into two into twelve, छह हजार हो जाएगा। माइनस कर देंगे hundred into two into twelve, चौबीस सौ रुपये। तो छह हजार में चौबीस सौ, छत्तीस सौ रुपये। तो इसमें अठारह सौ रुपये और ऐड कर देना, प्लस अठारह सौ कर देंगे तो आंसर कितना हो जाएगा, प्लस अठारह सौ तो हो जाएगा थ्री Three ninety one eight hundred में ऐड कर देते हैं अठारह सौ रुपये, तो आंसर हो जाएगा three lakh ninety three thousand six hundred, ये आंसर हो जाएगा। तो जिसने एक बच्चे को मान के किया है उसका answer three nine one eight hundred आएगा, और जिसने दो बच्चों को मान के किया है उसका three ninety three six hundred आएगा। ये आंसर रहेगा बेटा पहला क्वेश्चन का। दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करता हूं, three lakh sixty thousand dearness allowance into twelve, एक लाख चौवालीस हजार रुपए बेटा। कमीशन सत्तर लाख का दो परसेंट एक लाख चालीस हजार रुपए, सत्तर हजार रुपए एक परसेंट, दो परसेंट एक लाख चालीस हजार। लंच अलाउंस फुली टैक्सेबल होता है दस हजार आठ सौ। ट्रांसपोर्ट अलाउंस फुली टैक्सेबल होता है तीस हजार रुपए। Children education allowance six hundred per month for three children, ये तीनों को मिला के दे रखा है बेटा, तीनों को मिला के दे रखा है छह सौ रुपए per month for three children. तो छह सौ इंटू बारह लेफ्ट साइड में करता हूं मैं, तो मैं कर दूंगा सिक्स हंड्रेड इंटू ट्वेल्व, ये हो गया आपके लिए सेवेंटी टू हंड्रेड। मतलब अगर तीन से डिवाइड करेंगे तो एक बच्चे को दो सौ रुपये मिल रहा है। Minus hundred into two into twelve, चौबीस सौ रुपये माइनस कर देंगे तो अड़तालीस सौ रुपये टैक्सेबल आ जाएगा। कन्वेंस अलाउंस टोटल हो जाएगा अठारह हजार रुपये, उसमें से खर्च कर दिया बारह हजार चार सौ, तो अठारह हजार में से जो माइनस कर दिया उसने वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, जो खर्च कर दिया तो ये आ जाएगा आपकी बारह हजार चार सौ करना था, मैं कुछ गलत कर गया, अठारह हजार minus twelve thousand four hundred, fifty six hundred rupees taxable आ जाएगा। तो इसको ऐड कर लेते हैं, fifty six hundred plus forty eight hundred plus thirty thousand plus दस हजार आठ सौ प्लस एक लाख चालीस हजार plus one lakh forty four thousand plus three lakh sixty thousand, तो ये आंसर आ जाएगा six lakh ninety five thousand two hundred. तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो गया six lakh ninety five thousand two hundred. सबके आंसर्स मैं चेक करूंगा, लेकिन पहले अपने चारों आंसर्स में निकाल लेता हूं। इसको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा पांच लाख चार हजार, four lakh eighty thousand plus twenty four, पांच लाख चार हजार। Sixty percent of basic salary, तो five lakh four thousand into sixty percent, ये हो जाएगा three lakh two thousand four hundred. Commission lump sum में दे रखा है पंद्रह हजार। सर्वेंट अलाउंस में खर्चा बिल्कुल यूजलेस होता है, सर्वेंट अमाउंट हमेशा फुली टैक्सेबल होगा दस हजार आठ सौ। सर उसने खर्च तो किया लेकिन खर्च अपने ही ऊपर किया, अपने ही बेनिफिट के लिए खर्च किया, इसलिए सर्वेंट अलाउंस के अंदर कोई भी एग्जम्पशन नहीं दिया जाएगा। खर्चा करते हो तो अपने ही ऊपर करते हो तो फुली टैक्सेबल होता है।
ट्रांसपोर्ट अलाउंस हमेशा फुली टैक्सेबल होता है। हाँ, अगर वो ब्लाइंड होता, डेफ एंड डम्ब होता या ऑर्थोपेडिकली डिसेबल्ड होता तो बत्तीस सौ रुपए पर मंथ का एग्जम्पशन दे देते। अब ये दे रखा है नाइन्टी रुपीज, तो ninety into three into twelve, तो नब्बे नब्बे इंटू थ्री इंटू ट्वेल्व ये हो गया three to four zero. Minus करेंगे ninety into two into twelve, ninety into two into twelve, two one six zero, तो बचेगा one zero eight zero. Sir सौ रुपए तक का, सौ रुपए मैंने कहा था मैक्सिमम होता है, अगर मिल ही नब्बे रहा है तो नब्बे से ज्यादा का एग्जम्पशन दे कैसे सकते हो? मैंने बताया था एक रूल याद कर लो, एग्जम्पशन कभी भी इनकम को एक्सीड नहीं करेगा। तो 90 into three into twelve, three two four zero, two one six zero, तो one one zero eight zero. Uniform allowance दस हजार रुपए मिला, जो एक्स, जो स्पेंड कर दोगे वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा नाइन्टी फाइव हंड्रेड रुपीज, तो आपका खर्च कर दिया है तो पांच सौ रुपये आपका टैक्सेबल हो जाएगा। तो कितना आएगा, five lakh four thousand plus three zero two four hundred plus पंद्रह हजार प्लस दस हजार आठ सौ plus thirty thousand plus one zero eight zero plus five hundred, और ये निकल के आ गया eight lakh sixty three thousand seven hundred eighty. आखिरी क्वेश्चन मैं करवाता हूं। बेसिक सैलरी दे रखी है आपके लिए two lakh sixty four thousand, two forty plus चौबीस टू सिक्सटी फोर सही है। Fifty percent of basic salary ग्यारह हजार इंटू बारह one lakh thirty two thousand. Fix medical allowance में खर्चा इग्नोर करते हैं क्योंकि अगर बीमार पड़े भी तो अपने ही ऊपर खर्च करेंगे, इसलिए चौदह हजार चार सौ फुली टैक्सेबल होगा। Transport allowance, transport employee allowance, देखो ये ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन का एम्प्लॉई है और ट्रांसपोर्ट एम्प्लॉई अलाउंस दे रखा है, तो प्रॉपर तरीके से मैं वर्किंग नोट्स बनाता हूं। अब मिला उसके लिए पंद्रह हजार रुपए पर मंथ, तो मिला पंद्रह हजार इंटू बारह, एक लाख अस्सी हजार। इसमें से एग्जेम्पशन उसके लिए कितना दिया जाएगा, तो सर एक लिमिट तो फिक्स्ड होती है दस हजार रुपए पर मंथ, ये हो गई एक लाख बीस हजार। और दूसरी लिमिट होती है जो मिला उसका सेवेंटी परसेंट, तो एक लाख अस्सी हजार का सेवेंटी परसेंट, तो एक लाख अस्सी हजार रुपए का निकाल देते हैं सेवेंटी परसेंट, एक लाख छब्बीस हजार रुपए। तो दस हजार रुपए पर मंथ और seventy percent of the allowance, allowance उसके लिए मिला था एक लाख अस्सी हजार रुपए, और एक अस्सी का सेवेंटी परसेंट एक छब्बीस और दस हजार इंटू बारह एक बीस, तो इन दोनों में जो लोअर होगा एक बीस का एग्जम्पशन दे देंगे तो साठ हजार रुपए टैक्सेबल हो जाएगा। तो इसके आगे मैंने लिख दिया साठ हजार रुपए, साठ हजार रुपए is the taxable amount.
Children education allowance 500 per month for three children, तो 500 इंटू बारह छह हजार। पर मंथ पर चाइल्ड नहीं लिखा है, 500 पर मंथ फॉर थ्री चिल्ड्रन, एक बच्चे के लिए करीब एक सौ तैंतीस रुपए के आसपास मिले, तो हम एग्जम्पशन देंगे 100 इंटू टू इंटू ट्वेल्व, चौबीस सौ रुपए माइनस करेंगे और छत्तीस सौ रुपए टैक्सेबल हो जाएगा। तो ये two lakh sixty four thousand plus one lakh thirty two thousand plus one lakh forty four thousand, नहीं fourteen thousand four hundred, fourteen thousand four hundred plus sixty thousand और फाइनली थर्टी सिक्स हंड्रेड। तो ये इनकम निकल के आएगी फोर लैख सेवेंटी फोर थाउजेंड। और इस तरीके से मैंने जो होमवर्क दिए थे वो चारों क्वेश्चंस आपके सामने सॉल्व कर दिए। पहले का आंसर three nine one eight hundred या three ninety three six hundred, क्योंकि क्वेश्चन इनकम्प्लीट था, तो मैं आपके विवेक पे छोड़ता हूं कि आपने कितनी सैलरी के लिए माना। दूसरे का आंसर निकल के आया six nine five two hundred, तीसरे का eight six three seven eight zero और finally four lakh seventy four thousand. देखो बेटा, सब लोग अपने को साइलेंट पे कर लो, बसंत साहब साइलेंट पे कर लो। नेक्स्ट आधे घंटे बहुत प्यारा टॉपिक पढ़ाऊंगा जो पेपर में कम से कम दो से तीन नंबर आपके लिए दिलवाएगा। बिल्कुल चुपचाप सांस थाम के देखते रहो मैं क्या पढ़ा रहा हूं। टॉपिक का नाम है हाउस रेंट अलाउंस। टॉपिक का नाम है हाउस रेंट अलाउंस। अगर आपका एम्प्लॉयर आपको रेंट पे करने के लिए कोई कैश देता है, that is called the H R A house rent allowance. पिछली क्लास में मैंने कहा था जितने भी अलाउंसेज होते हैं दो कैटेगरीज होती हैं, पार्टली और फुली एग्जेम्प्टेड कैटेगरी और फुली टैक्सेबल कैटेगरी। जो पार्टली और फुल, पार्टली और फुली एग्जेम्प्टेड होते हैं उसके अंदर फिर दो कैटेगरीज हमने बना दी थी, एक तो ऑफिशियल पर्पस से बना दिया था और एक special allowances for the personal purposes. जो ऑफिशियल पर्पजेस से मिल रहे थे उनका एग्जेम्पशन तो लॉजिकली समझ में भी आ रहा था, हमने जो भी खर्च किया वो बॉस के बेनिफिट के लिए खर्च किया, इसलिए जो भी हम खर्च कर देंगे वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और केवल छह अलाउंसेस दे रखे थे, tour and travelling allowance, daily allowance, conveyance allowance, helper allowance, uniform allowance and the research allowance. लेकिन दूसरी कैटेगरी में कुछ पर्सनल अलाउंसेस थे और वो खास वजह से एग्जम्पशन का बेनिफिट दिया गया, लेकिन वो एग्जम्पशन खर्चे पर डिपेंड नहीं करेगा, वो एक फिक्स अमाउंट एक्ट में लिखा हुआ है, उतना ही एग्जेम्प्ट होगा। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस में hundred rupees per month per child for two children, hostel expenditure allowance three hundred per month per child maximum two children. इस तरीके से मैंने इसमें नेक्स्ट बताया था आपके लिए, दैट इज ट्रांसपोर्ट अलाउंस अगर वो ब्लाइंड है या हैंडी डिसेबल्ड है, उस केस में thirty two hundred rupees per month. अगर कोई ऐसा एम्प्लॉय है जो ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन में काम करता है तो उस केस में एग्जम्पशन मिलेगा ten thousand rupees per month और seventy percent of the allowance whichever is lower. इसके बाद हिल एरिया कंपनसेटरी अलाउंस बताया था जो तीन सौ रुपए से लेकर सात हजार रुपए के बीच में था। कुछ स्पेसिफिक स्टेट्स में स्पेसिफिक हाइट्स पे आठ सौ रुपए था, सियाचिन में सात हजार रुपए था। इसके अलावा हजार फीट की हाइट पे होगा तो तीन सौ रुपए होगा। तो मैं आपको बता रहा था कि इसके बाद था आपका ट्रांसपोर्ट अलाउंस एम्प्लॉय जो होते हैं कॉर्पोरेशंस के, उसके बाद हिल एरिया कंपनसेटरी अलाउंस जो होता है वो एग्जाम्प्ट होता है थ्री हंड्रेड से लेकर सेवन थाउजेंड रुपीज तक। अगर सियाचिन में पोस्टिंग है तो सेवन थाउजेंड होगा, कुछ स्पेसिफिक स्टेट्स में स्पेसिफिक हाइट पे आठ सौ रुपए होगा, लेकिन इसके अलावा किसी भी एरिया में हजार से फीट की हाइट पर अगर पोस्टिंग है तो तीन सौ रुपए होगा। तो जब भी पेपर में आए तो हमेशा तीन सौ रुपए का एग्जम्पशन जरूर दे देना। फिर मैंने ट्राइबल और शेड्यूल एरिया अलाउंस बताया था, दो सौ रुपए पर मंथ वो एग्जाम्प्ट होता है। फिर एक बॉर्डर एरिया अलाउंस भी मैंने आपके लिए बताया था। लिखे तो एक्ट में चौदह अलाउंसेज हैं टोटल, लेकिन वो फोर्टीन अलाउंसेस करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है जो मैंने पढ़ाई, उसके अलावा पेपर में कुछ भी नहीं आएगा और प्रैक्टिकल लाइफ में भी मैक्सिमम वही यूज में आते हैं। लेकिन इसके अलावा कोई भी नया अलाउंस होगा वो हमेशा फुली टैक्सेबल होगा। इन छह प्लस चौदह के अलावा कोई भी होगा। मैंने बहुत लंबी लिस्ट दी थी, डियरनेस अलाउंस दिया था, फिक्स मेडिकल अलाउंस दिया था, लंच और टिफिन अलाउंस दिया था, सर्वेंट अलाउंस दिया था, एंटरटेनमेंट अलाउंस दिया था, सिटी कंपनसेटरी अलाउंस दिया था, प्रॉक्टर अलाउंस दिया था, वार्डन अलाउंस दिया था, फैमिली अलाउंस दिया था, ओवर टाइम अलाउंस दिया था, प्रोजेक्ट अलाउंस दिया था। ये सारे के सारे अलाउंसेस, नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस दिया था, ये सारे के सारे फुली टैक्सेबल होंगे। और कोई भी अगर नया अलाउंस में मिलता है जो पहली दो कैटेगरीज में नहीं लिखा गया है वो भी फुली टैक्सेबल होगा। और अगर कोई आपसे पूछे कि एग्जम्पशन का सेक्शन क्या होता है तो कहना सेक्शन टेन क्लॉज फोर्टीन होता है और रूल टू डबल बी होता है। लेकिन एक, एक और भी होता है अलाउंस जिसको एचआरए कहा जाता है, और इसका जो एग्जम्पशन होता है उसका बिल्कुल डिफरेंट ट्रीटमेंट होता है, और उसके एग्जम्पशन का जो सेक्शन होता है वो होता है टेन थर्टीन ए, और जो रूल होता है वो होता है रूल टू ए। एक दफे को सेक्शन नहीं लिखो चलेगा, लेकिन कोशिश करना रूल लिख दें। और जैसे मैंने लास्ट क्लास में कहा था, अगर आपको पक्का पता हो तभी लिख के आना, क्योंकि गलत लिख के आओगे तो मार्क्स जरूर कटेंगे, और नहीं लिख के आओगे तो हो सकता है पूरे मार्क्स मिल भी जाएं। एग्जामिनर केवल आपका आंसर देखे, आंसर ठीक आ रहा है, आपका पूरा नंबर दे दे। लेकिन इंप्रेस करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा देना पड़ता है। जिनके अच्छे नंबर्स आते हैं क्योंकि वो कुछ ऐसा दे के आते हैं कॉपी में जो बाकी लोग दे के नहीं आते हैं। तो अगर आपको रूल याद रह जाए तो बाकी सारे अलाउंसेस का एग्जम्पशन का जो रूल था टू डबल बी था, टू डबल बी, बी कैपिटल में था बेटा, टू डबल बी। और एचआरए का एग्जम्पशन का जो रूल होता है वो टू ए होता है।
अगर आप रेंट पे कर रहे हो, आपका बॉस आपके लिए एचआरए देता है, तो सर ये तो पर्सनल हो गया, ये तो फुली टैक्सेबल होना चाहिए। तो बच्चे कहते हैं सर आपको दस हजार रुपए पर मंथ अगर मिल रहा है और आठ हजार रुपए आप रेंट भी पे कर रहे हो तो वो भी तो आप ही का बेनिफिट है, तो सर ये तो फुली टैक्सेबल होना चाहिए। तो मैं इसका एक बहुत प्यारा जवाब बच्चों को देता हूं। मुझे रेंट क्यों पे करना पड़ा ये बताओ। तो बच्चे कहते हैं सर दूसरे शहर में आप नौकरी करने के लिए गए इसलिए रेंट पे करना पड़ा। तो फिर पर्सनल कहां हुआ? सरकार मुझे मेरे शहर में नौकरी दे दे। कोई आदमी क्या अपना देश छोड़ के दूसरे देश में नौकरी करना चाहता है? आप सब लोग जब अपना कर लोगे, पूरा क्वालिफिकेशन पूरी कर लोगे और नौ-, नौकरी के लिए निकलोगे, तो हर बच्चा यही चाहेगा कि जहां पे उसका घर है वहीं उसको नौकरी मिल जाए। दोनों साक्षी पढ़ रही है, उनका मन करेगा हमारी नौकरी मुंबई लग जाए, मुंबई में हमारा शानदार घर बना हुआ है तो हम कितना इजी रहेगा, कन्वीनियंट रहेगा हमारा। कोई बच्चा अगर यहाँ पे राजस्थान का बैठा हुआ है, जैसे र-, अ, रवि साहब हैं और भी बच्चे डिफरेंट जगह से आए हुए हैं, वो हमेशा क्या चाहेंगे कि उनको उन्हीं के शहर में नौकरी मिल जाए। लेकिन नहीं, सरकार नहीं दे पाती है नौकरी, आपको किसी दूसरे शहर में मिलती है। बरेली का आदमी जयपुर में नौकरी कर रहा है, आगरे का आदमी कर्नाटका बेंगलोर के अंदर नौकरी कर रहा है, दिल्ली का आदमी मुंबई में जाके नौकरी कर रहा है। तो जो आप रेंट पे कर रहे हो वो पैसा कमाने के लिए कर रहे हो, इसलिए सरकार कहती है हम इसमें से आपको एग्जम्पशन का बेनिफिट देंगे। तो ये तो इस बात का जवाब हो गया कि एग्जम्पशन का बेनिफिट क्यों मिलना चाहिए, मैंने ये लॉजिक आपके लिए दिया। अब सवाल ये उठता है कि आपको एग्जम्पशन कितना मिलेगा, तो ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि आप मेट्रो सिटी में रहते हो या आप नॉन मेट्रो सिटी के अंदर रहते हो। मेट्रो सिटी केवल चार माने जाते हैं, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई। और एक बच्चे ने उस दिन बैच में बोला सर लखनऊ में भी तो मेट्रो चल गई है। मेट्रो सिटी का मेट्रो ट्रेन से कोई भी रिलेशन नहीं है दूर दूर तक। इस मेट्रो की फुल फॉर्म होती है मेट्रोपॉलिटन सिटीज, जो बहुत सारी बातों पर डिपेंड करता है, कितना आपके पॉपुलेशन है उस शहर के अंदर, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर है। मेट्रो सिटी एक डिफरेंट चीज होती है। पहली बार फ्रांस ने मेट्रो का यूज किया था, मेट्रो टर्म, मेट्रो ट्रेन का यूज पहली बार फ्रांस ने किया था। उसने अंडरग्राउंड जमीन के नीचे ट्रेन चलाई थी सारी की सारी, उसका नाम मेट्रो दिया था। तब से वो ट्रेन जो जमीन पे नहीं चलती है, या तो जमीन के नीचे चलेगी या जमीन के ऊपर चलेगी, उसको मेट्रो ट्रेन बोला जाता है। इस मेट्रो ट्रेन होने से मेट्रो सिटी होने का कोई भी रिलेशन नहीं है। फिर तो यूपी के भी कई शहरों में गाजियाबाद तक पहुंच चुकी है मेट्रो, तो गाजियाबाद ही मेट्रो सिटी है? नहीं, Ghaziabad is not the metro city. तो जो भी ट्रेन या तो जमीन के नीचे चलेगी अंडरग्राउंड, या ऊपर आप उसके फ्लाईओवर बना के उसके ऊपर चलाओगे, जमीन से ऊपर चलाओगे, उसको कहा जाएगा मेट्रो ट्रेन। इसका मेट्रो सिटी होने से कोई भी रिलेशन नहीं। तो जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज के मापदंड होते हैं उसके हिसाब से केवल चार सिटी को मेट्रो माना गया है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई।
कभी आप मुंबई जाओगे तो देखना मराठी लोग जो होते हैं, शिंदे हो गए, तेंदुलकर, मजरेकर, तो ये मुंबा देवी की बहुत पूजा करते हैं, मुंबा देवी। तो मुंबा देवी, तो मुंबा देवी को रेस्पेक्ट देने के लिए जो बंबई पहले नाम था उसका नाम मुंबई कर दिया गया, अब इसको मुंबई बोला जाता है। इसी तरीके से कभी आप तमिलनाडु के चेन्नई में जाओगे तो शहर के बीचों बीच एक मंदिर बना हुआ है चेन्ना देवी का, और उस शहर के लोगों का यह मानना है किसी भी तरीके से अगर हमारे शहर पे विपदा आती है तो ये चेन्ना देवी हमारी हेल्प करती है। इसीलिए पहले इसका नाम मद्रास हुआ करता था और चेन्ना देवी के नाम पे शहर का नाम चेन्नई कर दिया गया। तो ये पूरी कहानी होती है जो शहर के नाम चेंज होते हैं, लेकिन आप रेंट कहां पे कर रहे हो, मेट्रो या non metro, rent paid in. इस बात को बहुत अच्छे तरीके से समझ लेना, मैं रेंट पेड इन लिख रहा हूं, रेंट पेड इन। सर ऐसा क्यों लिख रहे हो? रीजन है, अगर आप नौकरी मुंबई में, वो दिल्ली में करते हो और रहते गाजियाबाद में हो, नौकरी दिल्ली में करते हो और रेंट आप पे कर रहे हो गाजियाबाद में, तो आप एचआरए के एग्जम्पशन के लिए नॉन मेट्रो माने जाओगे। इससे मतलब नहीं है कि आप कहां पे नौकरी कर रहे हो, मतलब इस बात से है कि आप रेंट कहां पे पे कर रहे हो। और कोई आदमी गाजियाबाद में नौकरी करता है या फिर फरीदाबाद में नौकरी करता है या गुड़गांव में नौकरी करता है और रेंट दिल्ली में पे कर रहा है, तो फिर एग्जम्पशन के पर्पज से मेट्रो सिटी के हिसाब से कैलकुलेशन करेंगे। तो अच्छे तरीके से समझ लो, ये मत देखना वो नौकरी कहां पे कर रहा है, हमें ये देखना पड़ेगा वो रेंट कहां पे पे कर रहा है। तो रेंट अगर मेट्रो में पे कर रहा है या रेंट नॉन मेट्रो में पे कर रहा है, इसके बेस पे एग्जम्पशन का बेनिफिट दिया जाएगा। तो जो आपका पहला होता है वो है 50% ऑफ SALARY. दूसरी लिमिट लिखी हुई है एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड, और तीसरी लिमिट लिखी हुई है rent paid minus 10% of SALARY. हर चीज समझाऊंगा आधे घंटे तक, केवल मुझे सुनते रहो। कोई भी डाउट है पेपर पेन लेके बैठो, अपना डाउट नोट कर लो। जब मैं कहूंगा हाँ डाउट पूछो, अपने डाउट्स पूछ लेना। तो एग्जम्पशन लिखा हुआ है which ever is lower. तीन लिमिट्स निकालनी पड़ेंगी, 50% of SALARY, actual HRA received और rent paid minus 10% of SALARY. जो आपका एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड होगा वो भी क्वेश्चन पेपर में दे रखा होगा, वो कितना रेंट पे करता है ये भी दे रखा होगा, लेकिन दो जगह लिखा हुआ है 50% ऑफ SALARY और 10% ऑफ SALARY. यहां SALARY का क्या मतलब है? तो एक तो मेन SALARY चल रही होगी और एक SALARY और निकाली जाएगी, इसको कहा जाता है SALARY for the purpose of HRA. इसके अंदर केवल तीन अमाउंट आएंगे, एक तो आएगा बेसिक SALARY, एक डीए, अगर डीए के आगे लिखा होगा फॉर्मिंग तब, और एक आएगा कमीशन। अगर कमीशन आपका फिक्स परसेंटेज ऑन टर्नओवर दे रखा होगा, टर्नओवर का मतलब होता है आपके लिए सेल, तो या तो टर्नओवर लिखा हो या सेल दिखा रखा हो। एक तो मेन सैलरी चल रही होगी और एक सैलरी और निकाली जाएगी जिसको कहा जाएगा salary for the purpose of HRA. तो एचआरए का एग्जम्पशन पढ़ाने से पहले डीए के बारे में थोड़ी बातें और कर लेते हैं, डियरनेस अलाउंस के बारे में, क्योंकि अगर ये बातें नहीं करेंगे तो फिर आप एचआरए समझ ही नहीं पाओगे। मैंने कल भी कहा कोई भी अलाउंस पेपर में दे रखा हो नहीं दे रखा हो, लेकिन मैं गारंटी ले रहा हूँ डीए के बिना पेपर नहीं बनेगा। डियर इंग्लिश के वर्ड से बना है जिसका मतलब होता है एक्सपेंसिव, कॉस्टली। जो आपका रहने का स्टैंडर्ड बढ़ता चला जा रहा है, महँगाई बढ़ती चली जा रही है, उससे निपटने के लिए आपको कोई अलाउंस दिया जाता है, that is called the dearness allowance, और ये हमेशा फुली टैक्सेबल होता है। मैं डियरनेस अलाउंस पर टाइम लगाऊँगा 10 से 15 मिनट, मेरी बातों को ध्यान से सुनना। अगर मेरी सैलरी तीस हजार रुपए पर मंथ है, आज मेरे खर्चे मीट आउट हो जाते हैं, हो सकता है कल मेरे खर्चे मीट आउट नहीं हो, कल आटे का रेट भी बढ़ जाएगा, देसी घी का रेट भी बढ़ जाएगा, पेट्रोल भी बढ़ जाएगा, हर चीज महँगी बढ़ेगी। हो सकता है मैं आज खर्चा मीट आउट कर लूँ, लेकिन कल तीस हजार रुपए में खर्चा मीट आउट नहीं करूँगा और उसके बाद तो वो मेरी लिमिट से बाहर हो जाएगा। तो मेरा बॉस मुझे एक अलाउंस देगा जिसको कहेंगे डियरनेस अलाउंस। सपोज करते हैं वो यहाँ पे पांच हजार रुपए पर मंथ दे रहा है, लेकिन अगर वो पांच ही देता रहेगा तो, तो फिर एक तरीके से सैलरी पैंतीस हो गई, लेकिन यह भी रिवाइज होता रहेगा। अगर पांच मिल रहा है तो हो सकता है अगली बार पांच हजार नौ सौ रुपए पर मंथ मिले, हो सकता है फिर sixty seven hundred rupees per month मिले। जिस अनुपात में महँगाई बढ़ रही है उस अनुपात में लगभग डीए को भी बढ़ाना चाहिए, जिससे एम्प्लॉय अपनी जिंदगी को आराम से गुजार सके। तो बच्चे कहते हैं सर डीए दे ही क्यों रहा है, वो उसकी एम्प्लॉय को उसकी सैलरी को ही बढ़ाना शुरू कर दे। तीस हजार रुपए सैलरी है तो तीस हजार, अब पैंतीस सैलरी मान लो, फिर कर दे छत्तीस हजार रुपए सैलरी, फिर सैंतीस कर दे, फिर अड़तीस कर दे। वो डियरनेस अलाउंस अलग से क्यों दे रहा है? वो महँगाई से निपटने के लिए सैलरी को ही बढ़ाना शुरू कर देना। आइडिया तो अच्छा है कि आप सैलरी पहले पैंतीस दे दो, फिर महँगाई बढ़े तो उसकी सैलरी साढ़े पैंतीस कर दो, और महँगाई बढ़े सैलरी सैंतीस कर दो, सैलरी उनतालीस कर दो, क्या फर्क पड़ता है? <coughs> लेकिन इसमें एक छोटी सी दिक्कत है। दिक्कत यह है कि जब हम सैलरी की कैलकुलेशंस करेंगे तो कई जगह बेसिक सैलरी का यूज होगा। आगे कई जगह हम आपकी कैलकुलेशन करेंगे। जैसे अगर बॉस ने कहा कि हम आपको बोनस देंगे एक महीने की बेसिक सैलरी के बराबर, वन मंथ बेसिक सैलरी के बराबर बोनस देंगे। अब अगर बेसिक सैलरी बढ़ा दोगे तो उसका बोनस भी बढ़ जाएगा। तो बेसिक सैलरी का यूज कई जगह किया जाता है। तो अगर बेसिक सैलरी में आप किसी भी तरीके का चेंजेस करोगे तो पूरी सैलरी में पंद्रह से बीस जगह जाके इंपैक्ट पड़ेगा।
तो वो क्या करते हैं, बेसिक सैलरी को तो फिक्स रखते हैं और एक अलग से अलाउंस बना दिया डियरनेस अलाउंस, और डियरनेस अलाउंस को कहते हैं महँगाई से निपटने के लिए दे रहे हैं, उसको महँगाई के रेस्पेक्ट में बढ़ाते हुए चलते हैं। मैं पर्सनली ये मानता हूँ डियरनेस अलाउंस बेसिक सैलरी का ही हिस्सा होता है, इसमें कोई अंतर ही नहीं है। बस बेसिक सैलरी के दो हिस्से कर दो, एक सैलरी को तो फिक्स कर दो और एक हिस्से को यह बोल दो कि ये महँगाई के रेस्पेक्ट में हम बढ़ाते रहेंगे। जिसको हमने फिक्स करके रख दिया उसको हम बेसिक सैलरी बोलते हैं, और जिसको हम महँगाई के रेस्पेक्ट में बढ़ाते रहते हैं उसको हम डियरनेस अलाउंस बोलते हैं। तो मैं तो डियरनेस अलाउंस को हमेशा यह मानता हूँ कि बेसिक सैलरी के इक्विवेलेंट है, बिल्कुल बराबर है। इसलिए मैंने लास्ट क्लास में भी कहा, जब भी आप कहीं जॉब करने जाओगे तो और कोई अलाउंस मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, लेकिन मैं गारंटी ले रहा हूँ एक अलाउंस डेफिनेटली आपके लिए मिलेगा, that is called the dearness allowance. Dearness allowance महँगाई से निपटने के लिए मिलता है और वो हर एम्प्लॉय के लिए हमेशा मिलना ही चाहिए। Always it will be given to the employees, उसके बिना एम्प्लॉय का काम नहीं चलेगा। तो डियरनेस अलाउंस फुली टैक्सेबल होता है, पहले तो ये समझ लो। अब दूसरी बात समझो, जब डीए में आगे से जब भी दूँगा तो उसके ब्रैकेट में एक स्टेटमेंट लिखा होगा, वो स्टेटमेंट लिखा होगा forming part of salary for retirement benefits, या फिर लिखा होगा not forming part of salary, not forming part of salary for retirement benefits. जब भी आपको डीए दे रखा होगा तो ब्रैकेट में एक स्टेटमेंट जरूर लिखा होगा forming part of salary for retirement benefits, या फिर दे रखा होगा not forming part of salary for retirement benefits. जैसे मैंने कहा डीए दस हजार रुपए पर मंथ, मैं तुरंत बोलूँगा बेटा लिखो ब्रैकेट में फॉर्मिंग पार्ट ऑफ सैलरी, या फिर मैं बोलूँगा लिखो बेटा ब्रैकेट में not forming part of salary. आगे से जब भी मैं क्वेश्चन दूँगा तो डीए के आगे मैं दूँगा ही दूँगा फॉर्मिंग या not forming. जितने भी आप आगे सैलरी के क्वेश्चंस देखने वाले हो, जितने भी आज के बाद देखोगे, देखो यहाँ लिखा हुआ है 50% फॉर्मिंग, यहाँ लिखा हुआ है 50% फॉर्मिंग, इस तरीके से लिखा हुआ है 30% is considered for the purpose of retirement benefits, इसका मतलब 30% फॉर्मिंग दे रखा है। जितने भी क्वेश्चंस आगे आप देखोगे, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है not forming. तो आगे से जब भी, और आप 10 इयर्स भी अगर ओपन कर लो अभी, तो 10 इयर्स में कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं मिलेगा जिसके आगे या तो फॉर्मिंग या not forming नहीं दे रखा हो, दे ही रखा होगा, 100% दे रखा होगा। तो सर इस स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है वो बाद में, पहले काम की बात। चाहे ये स्टेटमेंट दे रखा हो चाहे ये स्टेटमेंट दे रखा हो, डीएनएस अलाउंस फुली टैक्सेबल था, फुली टैक्सेबल है और फुली टैक्सेबल रहेगा। स्टेटमेंट इसके ट्रीटमेंट को इंपैक्ट नहीं करेगा, ये फुली टैक्सेबल रहेगा। पहले तो ये काम की बात समझ लो।
अब बच्चे कहते हैं सर चलो ये बात तो हमें समझ में आ गई, डीयरनेस अलाउंस फुली टैक्सेबल होगा, चाहे फॉर्मिंग लिखा हो चाहे not forming लिखा हो। सर अब ये बता दो लिखा क्यों होता है। एक चीज होती है जिसको कहा जाता है रिटायरमेंट बेनिफिट्स। जैसे कि रिटायरमेंट बेनिफिट्स में मैं बताता हूँ पेंशन। हाँ सर समझ में आ गया, जो रिटायरमेंट के समय मिलती है पेंशन, तो बॉस एक फंड बनाता है पेंशन फंड के नाम से, जिसको प्रोविडेंट फंड भी कहा जाता है। इसमें बॉस पैसा डालता है थोड़ा, और वो पैसा थोड़ा बॉस डालता रहता है और वो इकट्ठा होता रहता है, और जब भी रिटायरमेंट होता है तो इस पैसे से आपको पेंशन मिलना शुरू हो जाती है। इसको कहा जाता है प्रोविडेंट फंड। तो ध्यान से सुनो जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपके लिए कि अगर मैं किसी कंपनी में गया और मेरी सैलरी है तीस हजार रुपए पर मंथ और मेरा डियरनेस अलाउंस है दस हजार रुपए पर मंथ, उसने कहा मिस्टर बंसल बताओ नौकरी ज्वाइन करोगे नहीं करोगे, हम इतना आपको देंगे। मैंने कहा सर बाकी सब कुछ तो ठीक है, बस ये बता दो कि पेंशन फंड में आप कितना डालोगे सर, ये और बता दो। बोले क्यों पूछना चाहते हो? मैंने कहा सर आदमी अपने बुढ़ापे की चिंता भी तो करता है, जो मेरे बुढ़ापे के लिए फंड बन रहा है उसमें आप कितना पैसा डालते हो, तो मुझे सेटिस्फैक्शन रहेगा कि कभी मेरी नौकरी चली जाती है तो कम से कम मेरे पास एक फंड तो है जिससे मुझे पेंशन वगैरह पैसा वगैरह मिल सकता है। तो मेरे बॉस ने कहा हम डालेंगे इसके अंदर twelve percent of basic salary, बारह परसेंट ऑफ बेसिक सैलरी का इसमें हर महीने डाले करेंगे अपनी जेब से। तो वो डालेगा छत्तीस सौ रुपए पर मंथ मेरे इस फंड के अंदर डालेगा। या कुछ एम्प्लॉयर ये कहते हैं कि हम आपके फंड में डालेंगे twelve percent of basic salary plus DA, वो इन दोनों में से मुझे एक जवाब देगा। तो चालीस हजार रुपए का बारह परसेंट, इसका मतलब वो मेरे फंड में डालेगा अपनी जेब से अड़तालीस रुपए पर मंथ। तो मैंने अपने बॉस से कहा सर मैं जॉब को ज्वाइन करना चाहता हूँ, बस मेरे एक क्वेश्चन का जवाब और दे दो कि मेरे पेंशन फंड में आप कितना डालोगे, सो that मैं अपने फ्यूचर के बारे में भी निश्चिंत हो सकूँ। बोलते हैं हम आपकी बेसिक सैलरी का बारह परसेंट डालेंगे, तो इसका मतलब जो तीस हजार रुपये उसका बारह परसेंट प्रति मंथ पर, पर माह थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज जाएगा। और अगर वो कहता है बेसिक सैलरी डीओ को ऐड करके जो आएगा उसका बारह परसेंट, तो फोर्टी एट हंड्रेड। तो अगर उसका जवाब पहला वाला होता है तो उस कंपनी के डीयू को बोला जाएगा not forming part of salary for retirement benefits. Retirement benefits के कैलकुलेशन के लिए डीए को सैलरी का हिस्सा नहीं माना जाएगा। और अगर उसका जवाब दूसरा वाला होता है कि बंसल जी हम आपको बारह percent of basic salary plus DA contribute करेंगे, तो इस डीए को बोला जाएगा forming part of salary for retirement benefits. Retirement benefits की कैलकुलेशंस के लिए डियरनेस अलाउंस को सैलरी का ही हिस्सा माना जाएगा और बेसिक सैलरी प्लस डीए इस तरीके से। तो ये स्टेटमेंट केवल ये बताते हैं कि जब आप अपने रिटायरमेंट बेनिफिट्स को कैलकुलेट करोगे तो उस समय सैलरी का मतलब केवल बेसिक सैलरी माना जाए या बेसिक सैलरी प्लस डीए माना जाए। एक्चुअली में जो मैंने पढ़ाया वैसा नहीं होता है।
होता वास्तव में क्या है प्रैक्टिकल लाइफ में, बॉस आपको, आप जब भी नौकरी को ज्वाइन करोगे तो बॉस ने कहा तीस हजार रुपए पर मंथ होगा आपका बेसिक सैलरी और डीए आपका होगा दस हजार रुपए पर मंथ, और वो आपको बता देगा हम आपके पेंशन फंड में जो पैसा डालेंगे वो डालेंगे ट्वेल्व परसेंट ऑफ सैलरी। वो बेसिक सैलरी प्लस बस इतना बोलेगा सैलरी। आप पूछोगे सर सैलरी का मतलब क्या है, तो बोले डीए में जाके देख लो। अब अगर डीए के आगे, अब डीए वाले पेज पे जाना आप, क्योंकि वो एक पूरी बुकलेट मिलती है आपको क्या क्या मिलेगा। अगर कंपनी के डीए के आगे लिखा है फॉर्मिंग, तो इस सैलरी का मतलब हो जाएगा बेसिक सैलरी प्लस डीए। और अगर डीए के आगे लिखा हुआ है not forming, तो इस सैलरी का मतलब हो जाएगा twelve percent of basic salary only, DA नहीं इंक्लूड करेंगे। तो बॉस ये नहीं बोलेगा बेसिक सैलरी प्लस डीए, वो आपसे ये बोल देगा हम आपकी सैलरी का बारह परसेंट फंड में डाला करेंगे। अब आपको ये पता है बेसिक सैलरी तो आएगी ही आएगी, अब डीए आएगा नहीं आएगा ये जानना चाहते हो तो डीए के आगे देख लेना उस कंपनी ने आपको क्या लिख के दिया है। अगर डीए के आगे लिख के दिया है फॉर्मिंग, इसका मतलब बारह percent of basic salary plus DA, और अगर लिख के दिया है डीए के आगे not forming, इसका मतलब बारह percent of basic salary DA को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो ये स्टेटमेंट करंट ईयर की सैलरी को इफेक्ट नहीं डालते हैं। ये स्टेटमेंट केवल ये बताते हैं कि जो आपका बॉस एक फंड में पैसा डाल रहा है, उस फंड में जब पैसा डालेगा तो वो आपकी सैलरी को क्या मानेगा, केवल बेसिक सैलरी को आपकी सैलरी मानेगा या बेसिक सैलरी प्लस डीए को आपकी सैलरी मानेगा। ये रिटायरमेंट के समय की बात चल रही है, ड्यूरिंग द ईयर तो आपको डीए मिल ही रहा है, उस पर कोई इंपैक्ट नहीं आ रहा है। इसलिए मैंने कहा डीएनएस अलाउंस हमेशा फुली टैक्सेबल होता है। जैसे कि इस तरीके से समझो, <coughs> मैंने यहां पे लिखा मुझसे टैक्स भी कुछ बच्चे पढ़ते हैं कोचिंग में मेरी, और अकाउंट्स भी पढ़ते हैं। अब टैक्स में मुझसे शिव पढ़ता है, तमन्ना है, राज है, बसंत है, अंशु है। अब इस कोचिंग के अंदर अकाउंट्स शिव भी पढ़ता है, तमन्ना भी पढ़ती है, राज भी पढ़ता है, बसंत भी पढ़ता है। अंशु ने कहा नहीं सर मुझे तो इस कोचिंग में केवल टैक्सी समझ में आता है, बस केवल वो टैक्सी पढ़ती है। तो मैंने अपने रजिस्टर में अंशु के नाम के आगे लिख लिया not forming part of class for accounts. तो दो रजिस्टर नहीं बनाए मैंने, टैक्स में ही लिख लिया बस, अंशु के नाम के आगे not forming part of class for accounts. अब मैं बच्चों से पूछता हूं बेटा बताओ टैक्स में कितने बच्चे पढ़ते हैं, तो बच्चे कहते हैं one two three four five. मैं कहता हूं लेकिन बेटा अंशु क्यों काउंट किया, वो तो क्लास का हिस्सा ही नहीं है, not forming part of class. बच्चे कहते हैं सर इतनी छोटी सी बात आपको समझ में नहीं आ रही है, टैक्स का हिस्सा तो है सर, वो अकाउंट्स के लिए क्लास का हिस्सा नहीं है। आप टैक्स की बात कर रहे हो, टैक्स के लिए तो है हिस्सा, तो टैक्स में तो पांच ही माने जाएंगे, हाँ अकाउंट्स में आप चार बच्चे कह सकते हो।
मुझे बेटा समझ में आ रही है, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो अगर मैं कहता हूं डीए के आगे not forming part of salary, तो ये मत समझना वो सैलरी का ही हिस्सा नहीं है, सैलरी का हिस्सा है, रिटायरमेंट बेनिफिट्स के लिए सैलरी का हिस्सा नहीं है। मतलब जब उसके पेंशन फंड को कंप्यूट किया जाएगा या किसी भी और रिटायरमेंट फंड्स के लिए बनाया जाएगा, उस समय हम ये देखेंगे कि डीए को सैलरी के बराबर वेटेज दी जाए या सैलरी के बराबर वेटेज नहीं दी जाए। इसीलिए मैंने कहा आपसे कि जब भी आज के बाद डीए दूंगा तो या तो फॉर्मिंग दूंगा या not forming दूंगा, और हमेशा कोशिश करो फॉर्मिंग हो, तो फॉर्मिंग होने से उसकी वेटेज बेसिक सैलरी के बराबर बिल्कुल बराबर पहुंच जाता है, कंधे से कंधा मिला के बेसिक सैलरी के बराबर चलता है। जहां जहां आपको पेंशन फंड में बेसिक सैलरी लिखी होगी वहां सैलरी का मतलब बेसिक सैलरी प्लस डीए दोनों माना जाएगा। तो आज के बाद हम जब भी डीए देंगे, जो भी टीचर आपको डीए देगा तो पेपर में भी डीए लिखा हुआ आएगा, तो एग्जामिनर आपको बता के देगा इस डीए की वेटेज रिटायरमेंट बेनिफिट्स के लिए बेसिक सैलरी के बराबर है या नहीं है। तो लिखा होगा forming part of salary for retirement benefits या not forming. तो इतना पूरा स्टेटमेंट को ही नहीं लिखता है, स्टार्टिंग के ही दो या एक वर्ड लिख देते हैं, या तो फॉर्मिंग लिख देते हैं या not forming लिख देते हैं। दोनों केस में फुली टैक्सेबल होगा, बस ये अलग स्टेटमेंट दे रहे हैं। अब आते हैं एचआरए पे। तो सरकार से मैंने कहा कि सर देखो, मैं रहने वाला हूं एक छोटे से टाउन का, उझानी का, और दिल्ली नौकरी करने आया हूं सर मैं, और दिल्ली में मेरा बॉस मुझे एचआरए देता है, मैं रेंट भी पे करता हूं, मुझे एग्जम्पशन का बेनिफिट दो। सरकार ने कहा बात तो ठीक है, आपको इतनी दूर नौकरी करने आना पड़ा तो हम आपको जो रेंट पे करने के लिए सहायता मिल रही है उसमें हम आपको एग्जम्पशन का बेनिफिट देंगे, बिल्कुल ठीक है। और हम एग्जम्पशन कितना देंगे उसके लिए तीन लिमिट्स हम निकालेंगे, 50% of salary, actual HRA received और rent paid minus 10% of salary. और जो दो जगह सैलरी लिखा हुआ है इस सैलरी का मतलब माना जाएगा एक अलग बिल्कुल मतलब, और वो मतलब वो मतलब होगा जो आपने नीचे लिखा हुआ है, वो मतलब क्या होगा, बेसिक सैलरी। डीए को हम तभी लेंगे जब फॉर्मिंग लिखा होगा। जब रिटायरमेंट बेनिफिट्स के लिए डीए कंसीडर किया जा रहा है तो एचआरए के लिए क्यों नहीं कंसीडर किया जाए? तो इनकम टैक्स कहता है जब डीए हर जगह बेसिक सैलरी के ही बराबर है तो एचआरए के लिए भी बेसिक सैलरी के बराबर होना चाहिए, और साथ में कमीशन भी ऐड करेंगे अगर वो परसेंटेज ऑन टर्नओवर की फॉर्म में दे रखा होगा। तो इस बात को एक क्वेश्चन की हेल्प से मैं करके दिखाऊंगा, तब आपको मेरी बातें ज्यादा समझ में आएंगी। मिस्टर एक्स ने आपसे यह कहा कि जो मेरी बेसिक सैलरी है वो दे रखी है twenty thousand rupees per month, मेरा डियरनेस अलाउंस है ten thousand rupees per month, और इसके आगे लिखा हुआ है फॉर्मिंग।
फिर उसने कहा कि सर मैं सेल डिपार्टमेंट में हूँ तो कमीशन मिलता है वन परसेंट ऑफ टर्नओवर और मेरा टोटल टर्नओवर सर चालीस लाख रुपए दे रखा है। मैं सर मुझे लंच अलाउंस भी मिलता है और सर मुझे लंच अलाउंस मिलता है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज पर मंथ, और सर मुझे साथ में एच आर ए मिलता है eight thousand rupees per month, और सर मैं दिल्ली में रहता हूँ तो मैं रेंट पेड इन दिल्ली, मैं दिल्ली में रेंट पे करता हूँ और वो रेंट होता है nine thousand rupees per month. Sir मेरी ग्रॉस सैलरी निकाल दो, मैं कितनी सैलरी पे टैक्स पे करूँगा, मेरी ग्रॉस सैलरी निकाल दो। तो इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले मैंने यहाँ पे लिखा basic salary twenty thousand into twelve, दो लाख चालीस हजार। फिर डीए के आगे मैंने लिखा दस हजार, चाहे फॉर्मिंग लिखा होता चाहे not forming, मिल तो रहा है ना, वो तो रिटायरमेंट का स्टेटमेंट है, अभी तो इंक्लूड करना ही पड़ेगा। फिर इसके बाद मैंने कमीशन लिखा और फोर्टी लाख का वन परसेंट हो गया फोर्टी थाउजेंड। लंच अलाउंस मैंने आपको बताया हुआ है फुली टैक्सेबल होता है, तो लंच अलाउंस हो गया बारह सौ इंटू बारह, चौदह हजार चार सौ रुपये। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा एच आर ए, और एच आर ए मुझे मिलता है एट थाउजेंड रुपीज पर मंथ, तो eight thousand into twelve ninety six thousand inner column में लिखा, और यहाँ लिखा एग्जेम्पशन। सेक्शन आपको याद नहीं रहेगा, U oblique R, U oblique S का मतलब होता है अंडर सेक्शन और आर का मतलब होता है अंडर रूल टू ए। अब वर्किंग नोट्स में आ जाएँगे। सबसे पहले देखो वो मेट्रो सिटी में रेंट पे करता है या नॉन मेट्रो में। सर दिल्ली क्वेश्चन पेपर में दे रखा है, तो पहली इंफॉर्मेशन हो गई मेट्रो सिटी। फिर दूसरी इंफॉर्मेशन सैलरी निकालती है, एक मेन सैलरी है और एक एचआरए की सैलरी अलग से निकालेंगे जिसके अंदर बेसिक सैलरी को तो लिया ही जाएगा और डीए को तभी लेंगे जब डीए के आगे फॉर्मिंग लिखा होगा। इस क्वेश्चन में डीए के आगे फॉर्मिंग लिखा है, तो जब डीए हर चीज में यूज में आ रहा है तो फिर एचआरए के लिए भी यूज में आना चाहिए, तो फिर यहाँ पे डीए भी लिख लेंगे एक लाख बीस हजार। अगर डीए के आगे not forming लिखा होता तो मेन सैलरी में तो आता, लेकिन एचआरए की सैलरी में नहीं आता। तब इनकम टैक्स कहता जो रिटायरमेंट बेनिफिट्स वगैरह के लिए हम डीए को सैलरी मानते ही नहीं है, तो हम एचआरए के लिए भी सैलरी नहीं मानेंगे। फिर सरकार ये कहती है एक चीज और इंक्लूड करो, अगर कमीशन टर्नओवर पे मिल रहा है परसेंटेज की फॉर्म में, हाँ सर एक परसेंट टर्नओवर तो चालीस हजार रुपए, इसको भी सैलरी का अभिन्न अंग माना जाता है सेल वालों के लिए। सरकार ये मानती है सेल वालों के लिए कमीशन तो मिलना ही चाहिए, तो वो सैलरी का अभिन्न अंग माना जाता है। अब ये कितना हो गया तीन लाख साठ हजार और चालीस हजार, ये बाई चांस पूरा राउंड फिगर में निकल के आ गया चार लाख रुपए।
इस पे हमने बना दिया ब्लॉक कि ये वो सैलरी निकल के आ गई जो एचआरए के लिए सैलरी है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा पहली लिमिट। सर पहली लिमिट आपने लिखवाई थी 50% ऑफ सैलरी, तो 4 लाख का निकाल दिया बेटा 50%, 50%, और वो निकल के आ गया 2 लाख। फिर इसके बाद दूसरे नंबर पे निकाला एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड, उसको एचआरए मिला कितना, तो सर वो क्वेश्चन पेपर में दे रखा है एट थाउजेंड रुपीज पर मंथ मिलता है, तो वो हो गया एट थाउजेंड इंटू ट्वेल्व, वो हो गया नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। फिर तीसरे नंबर पे लिमिट ले रखी है rent paid minus ten percent of salary. Rent paid दे रखा है ब्रैकेट में nine thousand rupees per month, तो रेंट पेड हो गया nine thousand into twelve minus ten percent of salary. HRA वाली सैलरी 4 लाख, उसका 40,000, तो ये हो जाएगा 1,08,000 माइनस 40,000, तो ये आ गया 68,000। अब तीन लिमिट हमने निकालनी, 2,96,000 और 68,000। इन तीनों में जो भी लोअर होगा वो आपका एग्जम्पशन के लिए क्वालिफाई करेगा, और इन तीनों में छोटा कितना निकल के आ रहा है 68,000, तो यहाँ हम माइनस कर देंगे 68,000, तो ये हो जाएगा 28,000। मिला कितना था 96,000, एग्जाम कितना हो गया 68,000, टैक्सेबल कितना हो गया 28,000, और इसको कह दिया जाएगा ग्रॉस सैलरी। तो 2,40,000 प्लस 1,20,000, 3,60,000 प्लस 40,000, तो 4 लाख तो यही हो गया। हाँ सर बिल्कुल, 4 लाख में दो अमाउंट और ऐड कर देते हैं, तो 4 लाख प्लस 14,400 और प्लस 28,000, और ये सैलरी निकल के आ गई four lakh forty two thousand four hundred. मैं आपको यह भी बताने की कोशिश करूँगा, वैसे बहुत कम बताता हूँ बैचेज में, लेकिन आपको बताने की कोशिश करूँगा ये तीन लिमिट आई कहाँ से, इसकी फिलॉसफी भी दूँगा। लेकिन पहले एक क्वेश्चन मैं आपके हाथ से करवाऊँगा, उसके बाद मैं बताऊँगा ये वाला। तो यहाँ एक क्वेश्चन छोटा सा मैं अपने पास आपको देता हूँ। एक आदमी की बेसिक सैलरी दे रखी है बेटा fifty thousand rupees per month. इसकी फोटो खींच लो आप, क्योंकि अभी सॉल्व करने के लिए आपको ये चाहिए होंगी। तीन लिमिट्स कौन-कौन सी होती हैं, तो इनका आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर इसको कहीं पे नोट डाउन कर लो जल्दी से आप लोग, क्योंकि क्वेश्चन करने के लिए आपको देखना पड़ेगा ये वाला। तो 50% of basic salary, actual HRA received, rent paid minus ten percent of salary, और सैलरी की डेफिनेशन में आएगा बेसिक सैलरी, डीए तभी आएगा जब उसके आगे फॉर्मिंग लिखा होगा, और कमीशन तभी आएगा जब परसेंटेज ऑफ टर्नओवर दे रखा होगा। तो डियरनेस अलाउंस बीस हजार रुपए पर मंथ, और ब्रैकेट में लिखा 50% फॉर मी। इसके बाद लिखा commission 2% ऑफ सेल्स। सेल्स और टर्नओवर एक ही बात होती है और टोटल सेल दे रखी है 65 lakh. Children education allowance 750 per month for 3 children. HRA दे रखा है 17,000 पर मंथ और ब्रैकेट में rent paid in Mumbai rupees 19,000 per month. जल्दी से शुरू हो जाओ और अपना आंसर चैट बॉक्स में लिखोगे। इसकी ग्रॉस सैलरी निकाल के दिखाओ कितनी निकल के आएगी। मैं शुरू करता हूं बेटा, आप लोग अपने आंसर्स पोस्ट करो बेटा। वेरी गुड, वेरी गुड, सब लोग अपने आंसर पोस्ट करो। Basic salary 50,000 into 12, 6 lakh rupees. सबका आंसर चाहिए मुझे। 18 बच्चे 17 बच्चे देख रहे हैं। 20,000 into 12, 2 lakh forty thousand. Commission 2% sales का 65 लाख इंटू 2% एक लाख तीस हजार। Children education allowance 750 into 12, 9,000 minus exemption under rule two double B, hundred into two into twelve, चौबीस सौ, सिक्सटी सिक्स हंड्रेड।
सर वहाँ थ्री चिल्ड्रंस था ना?
Seventeen hundred, seventeen thousand into twelve, seventeen thousand into twelve, दो लाख चार हजार आना चाहिए। देखता हूं मैं एक बार। Seventeen thousand into twelve, two lakh four thousand minus exemption under rule two A. अब यहां पे वर्किंग नोट्स में हम आते हैं, मुंबई का मतलब मेट्रो हो गया। अब एक सैलरी निकालते हैं एचआरए के लिए, basic salary 6 lakh, dearness allowance forming और 50% फॉर्मिंग है तो 240 का आधा हो गया 1,20,000। Commission percentage on turnover, percentage turnover में दे रखी है 1,30,000, तो ये हो गया 1,30,000। तो 8,50,000 रुपए निकल के आ गई। इस पे बना दिया ब्लॉक क्योंकि ये सैलरी हो गई सात लाख बीस और सात पचास और एक आठ लाख पचास। पहली लिमिट आठ लाख पचास हजार रुपए का fifty percent, four lakh twenty five thousand. दूसरी limit actual HRA received, HRA received दे रखा है दो लाख चार हजार रुपए। तीसरी लिमिट रेंट पेड, और रेंट पेड दे रखा है नाइनटीन थाउजेंड पर मंथ, तो उन्नीस हजार इंटू बारह minus ten percent of salary पिचासी हजार, तो उन्नीस हजार इंटू बारह दो लाख अट्ठाईस हजार माइनस पिचासी हजार, और ये हो गया एक लाख तैंतालीस हजार। तो इन तीनों में छोटा देखेंगे one lakh forty three thousand, तो यहां से माइनस किया one lakh forty three thousand, तो दो लाख चार हजार रुपए में से माइनस करेंगे तो बच जाएगा सिक्सटी वन थाउजेंड। तो इसको बोलेंगे बेटा gross salary. Gross salary six lakh rupees plus two lakh forty thousand plus एक लाख तीस हजार plus sixty six hundred plus sixty one thousand, और it comes ten lakh thirty seven thousand six hundred, and this is the correct answer, ten lakh thirty seven thousand six hundred. मैं बैच में हमेशा बच्चों से एक पूछता हूं, तुम एक आइटम लेने के लिए गए, सपोज करते हैं जीन्स लेने के लिए गए, तो मैं बच्चों से पूछता हूं तुम कितने की जीन्स लेके आओगे, और ये बात मैं पहले बोल देता हूं, पैसे के टर्म्स में नहीं बताओगे, ये मत बोलना हजार की लेके आएंगे दो हजार की, ये पैसा नहीं पूछना है मुझे। तो एक बच्चा कहता है जितने पैसे जेब में पड़े हैं, जितने पैसे जेब में पड़े हैं, एक बच्चा कहता है, मैंने कहा ठीक बात है, जितने पैसे जेब में पड़े हैं, इसको मैं देता हूं अफोर्डेबिलिटी, हम कितना नहीं अवेलेबिलिटी, अवेलेबिलिटी हमारे पास कितना अवेलेबल है। फिर बच्चे थोड़े बोलते हैं सर जितना हमारी हैसियत है, जितना हमारी हैसियत है।
मैं इसको कहता हूं अफोर्डेबिलिटी। कितने और बच्चे बैच में आंसर दे भी दे देते हैं, फिर बच्चे सोचते रहते हैं बहुत देर तक, फिर बच्चे कहता है जितना दुकान जितने की शर्ट थी, शर्ट क्या जितने की जीन्स थी, इसको मैं कहता हूं डिमांड। और खूब डिस्कशन करने के बाद यही तीन आंसर निकल के आते हैं, या तो हम चीज खरीदेंगे जितने हमारे जेब में पैसे पड़े हैं, या हम खरीदेंगे इतने की हमारी औकात है, हैसियत है, ये जितने हमारी जितने सामने वाले ने डिमांड किया। और हमेशा इन तीनों में जो लोअर होता है उतने की हम चीज लेके आते हैं। मेरे पास जेब में पांच हजार रुपए पड़े हुए हैं, लेकिन मैं घर से सोच के गया था नहीं बजट खराब हो जाएगा, तीन हजार रुपए की जीन्स लेनी है बस मैक्सिमम, ये मेरी अफोर्डेबिलिटी हो गई। जिस जीन्स पे हाथ रखा फिटिंग वगैरह अच्छी लगी वो पच्चीस सौ रुपए की थी, तो बताओ मैं कितने की जीन्स लेके आऊंगा? सर पच्चीस सौ रुपए की जीन्स लेके आओगे। मेरी जेब में पांच हजार रुपए पड़े हैं, लेकिन मैं घर से सोच के गया था कि नहीं तीन हजार रुपए खर्च करूंगा, ज्यादा खर्च करूंगा तो मेरे पैसे, मुझे बजट खराब हो जाएगा। और जो जीन्स थी <coughs> जिस पे हाथ रखा पसंद आई वो बयालीस सौ रुपए की थी। जीन्स लेके आनी है तो मैं इस जीन्स को छोड़ दूंगा। मैं उस दुकानदार से क्या बोलूंगा, भैया जीन्स तो अच्छी लग रही है लेकिन हमारी, हमारे पॉकेट अलाउ नहीं कर रही है, भैया तीन हजार से महंगी हम नहीं ले पाएंगे, तो मैं बयालीस सौ वाले की छोड़ दूंगा, मैं केवल तीन हजार रुपए वाले की लेके आऊंगा। मेरे जेब में पैसा पड़ा हुआ है तीन हजार, मेरी हैसियत पांच हजार रुपए की है और जीन्स पसंद मुझे पैंतालीस सौ रुपए की आई। हैसियत मेरी पांच हजार रुपए की है, मैं सोच के गया पांच तक की जीन्स ले आऊंगा, घर वालों ने अलाउ कर दिया। जिस जीन्स पे हाथ रखा पसंद आई वो पैंतालीस सौ रुपए की थी। जब वॉलेट ओपन करके देखा तो जेब में तीन हजार रुपए पड़े हुए थे। बताओ मैं कितने की जीन्स लेके आऊंगा? लेके आनी है, घर पे वापस जाके नहीं जाऊंगा। सर उसको छोड़ोगे तीन तक की लोगे जब आपकी जेब में तीन हजार रुपए पड़े हुए हैं। आप सोचो जिंदगी में आप हर चीज ऐसे ही लेते हो, जितना आपके पास पड़ा होता है, जितना आपके पास अवेलेबल होता है और जितना सामने वाला डिमांड कर रहा होता है, उन तीनों में जो लोअर होता है हमेशा वही चीज आप खरीद के लेके आते हो। सरकार रेंट के बारे में भी ये कहती है, जितनी आदमी की सैलरी होती है उसके 50% के बराबर उसको मैक्सिमम रेंट पे करना चाहिए। मैक्सिमम अगर तुम साठ हजार रुपए सैलरी तुम्हारी है तो तीस हजार रुपए मतलब नब्बे हजार, साठ अगर कोई कमाता है तो उसको जो एचआरए जो उसका रेंट होना चाहिए वो तीस का होना चाहिए मैक्सिमम। तो तीस, नब्बे हजार रुपए कमाओ, साठ की सैलरी और तीस रेंट के, तीस, तीस रेंट पे करो तो साठ अगर सैलरी है जो रेंट होना चाहिए वो सैलरी के आधे के बराबर होना चाहिए। ये क्या हो गया आपके लिए? ये आपकी अफोर्डेबिलिटी हो गई। अवेलेबिलिटी जो बॉस ने एचआरए दिया वो आपकी अवेलेबिलिटी हो गई, और रेंट पेड जो मकान मालिक ने रेंट आपसे मांगा वो आपके लिए डिमांड हो गया। दस परसेंट वाले कंसेप्ट को अभी छोड़ दो, इसके भी पीछे लॉजिक है दस परसेंट क्यों माइनस किया गया है, लेकिन कहां तक समझोगे इन चीजों के लिए।
तो अगर 50% ऑफ SALARY आपके लिए क्या हो गई, 50% ऑफ SALARY आपके लिए हो गई अफोर्डेबिलिटी, सरकार कहती है इससे ज्यादा रेंट किसी को नहीं देना चाहिए। एक्चुअल एचआरए रिसीप्ट क्या हो गया, जो आपके पास पड़ा हुआ है, बॉस ने जो आपको रेंट दिया, और रेंट पेड क्या हो गया, जो मकान मालिक ने आपसे मांगा। आपको एक्चुअली में इन तीनों में जो लोअर होगा वो आपको रेंट पे करना चाहिए था। यहां से ये तीन लिमिट निकल के आई। हालांकि इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अगर लिमिट लगाने आती है आपका आंसर ठीक आएगा, लेकिन कोई लॉ मेकर कोई चीज बना रहा है तो क्या सोच के बनाएगा, यही सोच के तो बनाएगा। कितना उसको रेंट पे करना चाहिए पहले ये डिसाइड करो, अपनी इनकम के आधे के बराबर। कितना उसके पास पैसा पड़ा है जो बॉस ने दिया, और कितना मकान मालिक मांग रहा है, ये तीन फिगर होंगी, इनमें जो छोटा होगा उसका हम आपको एग्जम्पशन देने के लिए तैयार हैं, इसलिए एक्ट में लिख दिया जाता है which ever is lower. बड़ा इंटरेस्टिंग होता है अगर तुम लॉ के पीछे ये समझ गए लॉ बनाया क्यों जाता है। यही मैं जीएसटी भी आपको पढ़ा रहा हूं, कल तो मैं जीएसटी बैच में पढ़ा रहा था, और मैंने जो बैच शुरू किया है इस बार बड़े अच्छे टॉपिक से शुरू किया है, payment of tax and ITC से शुरू किया है मैंने, पेमेंट ऑफ टैक्स और आईटीसी। तो आईटीसी में पढ़ा रहा था कल, इतना मतलब मैं लॉ मेकर्स की इंटेंशन पे गया, बच्चों को बता रहा था कि मैं लॉ किस तरीके से बनाया जाता है, लॉ के पीछे की इंटेंशन क्या होती है बनाने की। तो बहुत सारा पढ़ाऊंगा मैं, बहुत कुछ आपको करवाऊंगा, लेकिन पहले एक क्वेश्चन और करके दिखाओ। मेरी बुक का क्वेश्चन नंबर 5, हर बच्चे के पास मेरी बुक है और यहां पे भी ओपन हो रखी है। क्वेश्चन नंबर 5 जल्दी से सॉल्व करो और अपना आंसर आप पोस्ट करो। क्वेश्चन में केवल पूछा गया है find out the house rent allowance chargeable to tax. तो पहली बात तो पूरी ग्रॉस SALARY मत लिख देना, केवल एचआरए पूछा गया है। कुछ बच्चे एग्जम्पशन लिख देते हैं। देखो क्वेश्चन में पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है house rent allowance chargeable to tax, कितने अमाउंट पे एचआरए के टैक्स पे करना पड़ेगा। जल्दी से अपना आंसर निकाल के बेटा चैट बॉक्स में लिखो, बहुत जल्दी। आयुषी ने कहा 31,200। मैं करवाता हूं, बाकी लोग अपने आंसर लिखना। Mister X, an employee of SBTC Private Limited, gets 30,000 per month basic salary, 12,000 per month dearness allowance. तो पहले हम SALARY निकाल लेते हैं एचआरए के लिए, एचआरए के लिए SALARY निकाल लेते हैं। बेसिक SALARY आएगी 3,60,000 रुपए, डीए क्योंकि 50% फॉर्मिंग है तो 72,000 आएगा, तो ये हो जाएगा 4,32,000। 4,32,000 वो SALARY आ गई जो एचआरए के लिए यूज में आएगी। दिल्ली में रेंट पे करता है तो मेट्रो, तो पहली लिमिट निकाल देंगे 50% इसका 4,32,000 रुपए का, तो दो लाख सोलह हजार। दूसरी limit actual HRA received, तो एचआरए मिलता था ग्यारह हजार इंटू बारह, एक लाख बत्तीस हजार रुपए। तीसरा रेंट पेड बारह हजार रुपए का मतलब होता है एक लाख चौवालीस हजार minus ten percent of salary, तैंतालीस हजार दो सौ माइनस कर दिया तो एक लाख आठ सौ रुपये बच गया। तो एग्जम्पशन हो जाएगा इन तीनों में छोटा जो है एक हजार आठ सौ। तो एचआरए मिला उसको कितना था, मिला था उसको एचआरए एक लाख बत्तीस हजार रुपए, एग्जम्पशन हो गया एक लाख आठ सौ रुपए, तो टैक्सेबल कितना हो जाएगा इकतीस हजार दो सौ। तो thirty one thousand two hundred is the correct answer, इकतीस हजार दो सौ is the correct answer. देखो बेटा वेरी गुड, सब बच्चों ने सही किया, वेरी गुड, दो तीन बच्चों ने गलत किया, सही कर लेंगे। लेकिन अगर वो रहता है नॉन मेट्रो के अंदर तो बस एक छोटी सी कमी हो जाएगी। कमी क्या, एक छोटा सा अंतर हो जाएगा, फिफ्टी की जगह फोर्टी परसेंट कर दिया जाएगा, forty percent of salary, rest is same, बाकी सब कुछ सेम रहेगा, एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड। और तीसरा rent paid minus ten percent of salary. Exemption जिसने पहले पढ़ भी चुके हो वो भी जूम पे पढ़ो, रिवीजन हो जाएगा पूरा, पूरा सिलेबस भी यहाँ पे करवाऊंगा मैं, पूरा जो बैच में होता है वो तो हो ही रहा है, यहाँ पे भी पूरा सिलेबस में करवाऊंगा। एग्जम्पशन विच एवरेज लोअर, और सैलरी का मतलब वो ही होगा जो लेफ्ट में था, basic salary, DA forming, commission fix percentage on the turnover. कहां पे आगरा, ये सिक्स क्वेश्चन करके दिखाओ, होमवर्क रहने दो बाद में, पहले सिक्स करके दिखाओ, उसके बाद बताऊंगा होमवर्क, पहले सिक्स क्वेश्चन करके दिखाओ बेटा। साक्षी सिंह से चौदह चार सौ, अपने आंसर पोस्ट करना, मैं सॉल्व करता हूं। चालीस हजार रुपये पर मंथ बेसिक सैलरी है, तो हम एचआरए के लिए सैलरी निकालेंगे तो चार लाख अस्सी हजार। Dearness allowance sixty percent of basic salary है तो वो हो गया चौबीस हजार, चालीस हजार का सिक्सटी परसेंट चौबीस, और आधा फॉर्मिंग है तो बारह, तो ये हो जाएगा एक लाख चौवालीस हजार। दोबारा समझो, बेसिक सैलरी चालीस है, डीएनएस बेसिक सैलरी का सिक्सटी परसेंट है तो आपका चालीस का सिक्सटी परसेंट हो गया चौबीस, और चौबीस में से आधा फॉर्मिंग है तो डीए के लिए फॉर्मिंग लेंगे तो वो हो जाएगा एक लाख चौवालीस हजार। तो four lakh eighty thousand plus one lakh forty four thousand, ये हो गया six lakh twenty four thousand.
अब तीन लिमिट्स हमें निकालनी है क्योंकि आगरा दे रखा है आगरा। तो पहले हम लिखेंगे छह लाख चौवालीस हजार रुपए का फोर्टी परसेंट, तो छह लाख चौबीस हजार रुपए का फोर्टी परसेंट आ जाएगा two lakh forty nine thousand six hundred. दूसरी लिमिट एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड वो दे रखा है सोलह हजार रुपए पर मंथ, तो ये हो जाएगा one lakh ninety two thousand. सोलह हजार रुपए पर मंथ का मतलब वन नाइनटी टू। तीसरी लिमिट रेंट पेड, तो बीस हजार रुपए का मतलब दो लाख चालीस हजार माइनस जो बासठ हजार चार सौ, बासठ हजार चार सौ, तो दो लाख चालीस हजार रुपए में से माइनस कर देता हूं बासठ हजार चार सौ, और ये हो जाएगा एक लाख सतहत्तर हजार छह सौ। हमारे पास तीनों लिमिट आ गई, हम देख लेते हैं छोटी कौन सी है, एक लाख सत्तर हजार छह सौ। इसका मतलब ये एग्जेम्प्ट होगा। मिला था उसके लिए दो लाख चालीस हजार रुपए, नहीं एचआरए उसको कितना मिला था, मिला था one lakh ninety two thousand, मिला था उसके लिए one lakh ninety two thousand और एग्जेम्प्ट हो गया one seventy seven six hundred. तो <coughs> माइनस कर देते हैं तो आंसर आ जाएगा चौदह हजार चार सौ, and that is the correct answer, fourteen thousand four hundred, fourteen thousand four hundred, fourteen thousand four hundred, fourteen thousand four hundred, fourteen thousand four hundred. Very good बेटा, इंप्रेस्ड, वेरी गुड। देखो आगे मैं एक क्वेश्चन यहां पे डिजाइन करता हूं। मिस्टर एक्स वो ये कहता है मेरी बेसिक सैलरी है forty two thousand rupees per month, dearness allowance है twenty thousand rupees per month और फिफ्टी परसेंट फॉर्मिंग है। फिर वो कहता है कि सर मेरा कमीशन जो दे रखा है वो टू परसेंट ऑफ टर्नओवर है और ब्रैकेट में जो टर्नओवर दे रखा है वो दे रखा है चालीस लाख रुपए। फिर एचआरए दे रखा है और एचआरए दे रखा है eight thousand rupees per month और यहां पे मैंने लिखा he lives in his own house, he lives in his own house, वो अपने घर में रहता है। तो बच्चे तो पहली बात पूछते हैं एचआरए मिल कैसे सकता है। मैं कहता हूं तुम ये क्वेश्चन पूछ के जो मेरी पहली क्लास थी वो मेहनत बेकार कर रहे हो। एचआरए के अलाउंस के अंदर देने वाला दे देता है, तुम्हें जरूरत हो तुम खर्च कर लो, जरूरत नहीं है तो खर्च मत करो। मैंने कितने प्यारे प्यारे एग्जाम्पल दिए थे। लंच अलाउंस मिला, किसी को भूख नहीं लग रही है, जबरदस्ती थोड़ी नहीं खा लेगा खाना।
देने वाले ने दे दिया, मैंने बॉस को ज्वाइन किया, उसने कहा बंसल जी हम आपको आठ हजार रुपए एचआरए देंगे रेंट पे करने के लिए, जिससे कि आप आराम से रह सको। मुझे जरूरत है तो मैं एचआरए मान लूँगा, जरूरत नहीं है तो ठीक है बेसिक सैलरी के तरीके से ट्रीट कर लो। तो ये तो मत पूछना कि एचआरए मिल कैसे सकता है देने। हाँ, अगर मैं पर्क की बात करूँ तो पर्क में आपको चीज यूज करनी पड़ती है, बीमार पड़ना पड़ता है, खाना खाना पड़ता है, बट अलाउंस में आपको पैसा मिल जाता है। फिर सामने वाले को इससे मतलब नहीं है कि आप वो खर्च करते हो नहीं करते हो, बॉस ने दे दिया। अब हम अगर एग्जम्पशन की बात करें तो हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखो पहले तो बेसिक सैलरी लिख लेते हैं forty two thousand into twelve, five lakh four thousand. फिर लिखा dearness allowance twenty thousand into twelve, two lakh forty thousand. फिर लिखा कमीशन और वो हो गया एट्टी थाउजेंड। अब यहां पे लिखा H R A eight thousand into twelve, ninety six thousand और यहां पे लिखा एग्जेम्पशन। तो चलते हैं वर्किंग नोट्स के अंदर बेटा, तो यहां निकालते हैं पहले मेट्रो या नॉन मेट्रो। सपोज करते हैं वो रहता दिल्ली के अंदर है, ये अज्यूम कर लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। चलो जो हम मान लेते हैं मेट्रो, तो पहले सैलरी निकाल लेते हैं। सैलरी पांच लाख चार हजार, डीए फॉर्मिंग या not forming fifty percent forming तो एक लाख बीस हजार और कमीशन अस्सी हजार, तो ये हो गया सात लाख चार हजार। अब पहली लिमिट निकाली तो fifty percent, three lakh fifty two thousand. दूसरी limit actual HRA received ninety six thousand. तीसरी लिमिट रेंट पेड वो जीरो है क्योंकि अपने घर में रहता है, minus ten percent of salary सत्तर हजार चार सौ और ये जीरो आ जाएगा सर, नेगेटिव नहीं आएगा। एग्जम्पशन नेगेटिव में कैसे पॉसिबल है? डिस्काउंट कोई आदमी तुम्हें नहीं दे ये तो पॉसिबल है, लेकिन डिस्काउंट जीरो में नेगेटिव में कैसे पॉसिबल? हजार रुपए की शर्ट तो वो डिस्काउंट नहीं देगा ये तो पॉसिबल है, नेगेटिव में कैसे पॉसिबल है? तो यहां पे जीरो में से कुछ भी माइनस करो आखिरी जीरो निकल के आएगी। तो बच्चे मालूम है क्या करते हैं, बच्चों से मैं कहता हूं एग्जम्पशन कितना, और बच्चे क्या कहते हैं ऊपर वाले दो में से छोटा 96 लिख देते हैं। मैं कहता हूं एग्जम्पशन जीरो, जीरो भी तो अपने आप में एक फिगर है ना, जीरो एक फिगर है, उन दोनों में छोटा नहीं देखेंगे, तीनों में छोटा देखेंगे और जीरो एक फिगर। इसका मतलब एग्जम्पशन का बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, इसका मतलब ये फुली टैक्सेबल हो जाएगा 96,000। इस तरीके से करके आओगे तो एग्जामिनर नंबर तो पूरे देगा लेकिन हंसेगा भी। तो no need to present like this, एक रूल याद कर लो, और वो रूल क्या बन गया, if employee is not paying the rent, then exemption will not be allowed. और ये एमसीक्यू के तरीके से बहुत आता है। अगर रेंट पे नहीं करोगे तो एग्जम्पशन का बेनिफिट भी नहीं दिया जाएगा। और तुम्हें बात भी लॉजिकल लग रही होगी ना, जो एग्जम्पशन खर्चे पे डिपेंड करता है वो खर्चा ही नहीं कर रहे हो, जब खर्चा ही नहीं कर रहे हो तो आपको एग्जम्पशन ही नहीं दिया जाएगा। जैसे टूर एंड ट्रेवलिंग अलाउंस है, वो एग्जम्पशन खर्चे पे डिपेंड करता है, आपको पांच हजार रुपए पर मंथ मिला और पूरे साल में आपने कुछ भी खर्च नहीं किया तो बताओ कितना टैक्सेबल होगा, तो पूरा का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। तो क्योंकि एचआरए का एग्जम्पशन खर्चे पे डिपेंड करता है, जो आखिरी लिमिट है उसमें लिखा हुआ है रेंट पेड। रेंट पेड का मतलब हो गया वो ये पूछ रहे हैं कितना खर्चा तुमने किया, तुम खर्चा ही नहीं कर रहे हो तो आखिरी लिमिट हमेशा जीरो हो जाएगी, तो लोअर जीरो निकल के आएगा, तो no need to compute the exemption. ये रूल याद कर लो, अगर कोई कभी एचआरए नहीं पे, रेंट पे नहीं कर रहा होगा तो उसको एग्जम्पशन नहीं दिया जाएगा। तो इस तरीके से तमाशा करने की जरूरत नहीं है, एग्जम्पशन वगैरह कुछ नहीं, सीधे बस नीचे नोट डाल के लिख देना क्योंकि वो रेंट पे नहीं कर रहा है तो एग्जम्पशन का बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, तो पूरा कितना टैक्सेबल हो जाएगा, 96,000 टैक्सेबल हो जाएगा। और घर पे जाके आराम से निकाल लेना इसकी ग्रॉस सैलरी कितनी निकल के आएगी। And this is the end of today's class. अभी कोई होमवर्क नहीं है आज के लिए, बट कल वाली क्लास मिस मत कर देना। कल एक बहुत शानदार चीज एचआरए में मैं बताऊंगा कि अगर उसकी salary during the year change कर दी जाए, पहले सैलरी मिलती थी 20,000, फिर कर दी जाए 25,000, या उसका एचआरए चेंज कर दिया जाए, पहले मिलता था 8,000 फिर कर दिया 10,000, या उसका रेंट चेंज कर दिया जाए, पहले वो 6,000 रुपए रेंट पे करता था, फिर मकान मा-, फिर घर वाले ने, मकान मालिक ने मकान खाली करवा लिया, दूसरे मकान में गया तो रेंट हो गया 4,000 रुपए पर मंथ। या उसने शहर चेंज कर दिया, पहले वो दिल्ली में रहता था और 4 महीने के बाद वो गाजियाबाद शिफ्ट कर गया। तो अगर कोई फिगर चेंज हो रही है तो एग्जम्पशन कैसे निकालते हैं, मैं लास्ट क्लास, नेक्स्ट क्लास में आपको टीच करूंगा। तो डोंट मिस नेक्स्ट क्लास बेटा। दैट्स इट फॉर टुडे। कोई भी डाउट है मुझसे पूछ लो, अदरवाइज क्लास इज ओवर बेटा।